वेलकम बैक टो एक्स्पिलेनर गोल्ड ये कहानी एक सची घटना पर आधारी थे जो 1990 में अमेरिका के एक चोड़े से शहर ग्लोस्टर में घटी थी इस शहर में मचवारों की बस्ती है ये मचवारे हर साल दो या तीन बार मालिकों से किराए पर बोट लेकर बीच समुदर में जाकर बहुत सारी मचली पकड़गर लाते हैं और उन्हें बेचकर अपना गुजारा करते हैं पर इस पेशे में खत्रा भी बहुत है मौसम का बिगलना और समुदर की उँची उँची लहरे कभी कभी मचवारों की मौत के विच्छोना भी बन जाती है ऐसा ही हुआ था कुछ मचवारे एक बोट लेकर समुदर में मचली पकड़ने गए पर वो वापस कभी नहीं लोटे एक हफते तक ढूनने के बाद भी उनका कुछ पता नहीं चला आकिन उनके साथ क्या हुआ ये हमें आगे पता चलेगा मूवी की शुरुआत में हमें दो फिशिंग बोट को आते हुए देखते हैं एक बोट के कैप्टन का नाम बिली टाइन है और दूसरी बोट के कैप्टन का नाम लिंडा है सब लोग घर वापस आकर बहुत खुश थे कैप्टन बिली की टीम में छे लोग होते हैं बोबी, मर्फी, माइक, अल्फरेड बोबी अपनी गर्फरेंड से मिलकर जिसका नाम क्रिश्टीना है बहुत खुश होता है इसके बाद इनके पास बोट का मालिक आता है इस बाद से बिली परेशान हो जाता है रात को सब लोग बार में खूब एंजॉय करते हैं ये बार बोबी की माँ चलाती है तब लोग अपने अपनी गर्फरेंड के साथ एंजॉय करते हैं लेकिन माइक को कोई भाव नहीं देती वहीं बार के बाहर मर्फी अपनी वाइफ और बच्चे का इंतजार कर रहा होता है मर्फी की वाइफ और बच्चा अब उसके साथ नहीं रहते मर्फी अपनी वाइफ को पैसे देता है पर अपने बेटे के साथ कुछ टाइम बिताता है तब ही कैप्टन बिली को किसी का कॉल आता है और वो सबसे कहते हैं कि हम कल फिर मशली पकड़ने जाएंगे इस पर सब लोग कहते हैं कि अभी तो हम आए हैं हमें थोड़ा वक्त चाहिए लेकिन कैप्टन बिली कहते हैं कि अगर तुम नहीं चलोगे तो मैं किसी और को साथ लेकर चला जाऊंगा क्योंकि कैप्टन खुद को साबित करना चाते हैं कि वो एक अच्छे कैप्टन है सब लोग उनकी बात मान जाते हैं लेकिन बॉबी की गर्फरण इससे नाराज होती है तो बॉबी उसे समझाता है क्योंकि उन्हें पैसों की बहुत जरुत है रात को मर्फी अपने बेटे को उसके घर छोड़ देता है और वो बहुत भावुक हो जाता है तो कि उसकी वाइफ दूसरी शादी करने वाली है अगली सुबा सब लोग खाने पीने का सामान बोट में रख देते हैं और तबी कैप्टन बिली के पास कैप्टन लिंडा आती है वो बिली से पूछती है कि क्या तुम फिर से जा रहे हो क्योंकि अभी अभी तो तुम आए हो इस पर बिली उससे कहता है कि मैं खुद को साबित करना चाता हूँ मैं इतनी मचली पकड़ना चाहता हूँ जितनी किसी ने कभी नहीं पकड़ी हो अब बिली डैविड के पाथ जाता है क्योंकि बिली का एक आदमी काम चोड़कर चला गया है डैविड उसके साथ जाने को तयार हो जाता है अब सब लोग बार में आ जाते हैं जहां डैविड की मुलकात मर्फी से होती है डैविड और मर्फी में कभी नहीं बनती वो दोनों जगड़ा करते हैं लेकिन बॉबी की माँ उन्हें समझा देती है अब वो वक्त आ जाता है जब इनको अपने सफर पर निकलना है सब लोग एक दूसरे को अलविदा कहते हैं और अपने सफर पर निकल जाते है बोट में खाने पीने का सामान सेट कर दिया जाता है कैप्टन बिली बोट के इंजिन को अच्छे से चेक करते है माइक बर्फ बनाने वाली मशीन को चालू कर देता है जिससे काफी सारा बर्फ बनता है इसके बाद बोविक कैप्टन बिली के पास जाता है और उनसे उनकी फैमली के बारे में पूचता है कैप्टन बताते हैं कि उनकी एक फैमली है जो फिलोरिडा में रहती है पर कैप्टन को फिशिंग करना बहुत पसंद था इसलिए वो अपनी फैमिली से दूर हो गए दो दिन गुजरने के बाद वो लोग सेबल आइलेंड तक पहुंच जाते हैं वहीं दूसरी तरफ हम एक टूरिस्ट बोट को देखते हैं जो बरबुटा की तरफ जा रही थी कैप्टन अपनी बोट दा ग्रेंड बैंक सेबल आइलेंड से तीन सो बैलिस माल से दूर इस्ट में ले आते हैं वहाँ वो मशली पकड़ने का फैसला करते हैं ये सुनकर सारे साथी बहुत खोश हो जाते हैं एक एक करके वो सबी काटे पानी में फिक देते हैं रात को मर्फी और डेविड में फिट से जग़ड़ा हो जाता है तब ही कैप्टन इनको शांत कराते हैं सुबा होते ही सब लोग मशली वाले काटे को चेक करते हैं कोई मशली फसी है या नहीं और तबी उन्हें कुछ मशलियां मिलती हैं जिससे सब बहुत खोश हो जाते है वहीं दूसरी तरह बॉबी की गर्फरेंड और उसकी माँ आपस में कुछ बाते कर रहे होते हैं कि तभी उन्हें टीवी पर एक नियूज दिखाई देती है जिसमें बताया जाता है कि बर्मुटा के 50 माइल्स के इलाके में मौसम बहुत खराब होने वाला है सेबल आइलेंड में एक बहुत बड़ा समुदरी तुफान आया है ये मौसम और भी जादा खराब होगा समुदर में 30-40 फुट उची लहरे उठेंगी रात भर में हालत और भी जादा खराब हो जाएंगे वही दूसरी तरब हम कैप्टन बिली की बोट को देखते हैं जहां सब लोग काफी दुखी थे क्योंकि यतनी मशली इनको चाहिए थी उतनी इना अभी तक नहीं मिली थी सब लोग इस बारे में कैप्टन से बात करना चाते थे लेकिन कैप्टन से कौन बात करेगा इसकी हिम्मत किसी में भी नहीं होती रात को उनके काटे में एक बहुत बड़ी मशली फस्ती है जिससे सब बहुत खोश हो जाते हैं जब उसे खीचते हैं तो पता चलता है कि वो एक बहुत बड़ी शार्क मशली है जो बॉबी के पैर को जखमी कर देती है बड़ी ही मुश्किल से वो लोग बॉबी के पैर को छुडाते हैं वहीं दूसरी तरफ हम तूफान की जांच करने वाले एक प्लैन को देखते हैं जिससे हमें पता चलता है कि ये तूफान अभी और भी ज़्यादा बहानक होने वाला है इदर सब लोग खाना खाते हुए आपस में बाते करते हैं कि हमारे कैप्टन में अब वो बात नहीं रही क्योंकि अभी ताकीरों ने उम्मीड से बहुत कम मचलिया पकड़ी हैं जिससे इने कुछ फाइदा नहीं होगा इसलिए बावी कैप्टन से बात करने जाता है वो कहता है कि हमारे मचली वाले फ्रीजर अभी भी खाली पड़े हैं हम ऐसे खाली नहीं बैठ सकते हमें पैसों की बहुत जरुट है कैप्टन इस बात से बहुत नराज हो जाते हैं वो कहते हैं कि मैंने वादा किया था हमें धेर साली मचलियां मिलेंगी रात को सब लोग फिर से मचली के काटे पानी में डाल देते हैं लेकिन तबी गलती से एक काटा मर्फी के हाथ में खुच जाता है और मर्फी उस काटे के साथ समुद्र में नीचे जाने लगता है अभी डेविड की नजर उस काटे की दोर पर पड़ती है तो सबसे पहले डेविड पानी में कूटता है और उसके बाद बोबी पानी में कूट जाता है मर्फी लगातार समुद्र में नीचे की तरफ उस काटे के साथ साथ बह रहा था काफी नीचे जाने के बाद वो भेहोश हो जाता है बोबी और डेविड उसे पकड़ कर उपर ले आते हैं सब लोग मिलकर उसे होश मिलाने की कोशिश करते हैं और वो होश में आ जाता है सब लोग बहुत खुश हो जाते हैं अब कैप्टन उसके हाथ से काटा निकाल कर उसके हाथ पर बेंडेज करते हैं मर्फी पूसता है कि मुझे किस ने बचाया इस पर कैप्टन बताते हैं कि तुम्हें डेविड ने बचाया ये सुनकर मर्फी हैरान हो जाता है इसके बाद वो बाहर जाता है और डेविड को थैंक्यू बोल कर पुराने गिले शिपे भोला देता है इधर हम उस टूरिस्ट बोर्ट को देखते हैं जिने अभी अभी एक मिला है जो मौसम विभाक से आया है उसमें भायानक तूफान की वार्निंग होती है दोनों लेडीज कैप्टन से बंदरगा जाने को बोलती है लेकिन कैप्टन इस मौसम में वहां नहीं जाना चाते है वहीं दूसरी तरफ कैप्टन बिली के जहाद से एक बहुत बड़े ल जाते हैं और कहते हैं कि तुम बच्चो की तरा डर रहे हो इसे कैसे तुम मशलिया पकड़ोगे इस पर मर्फी कहता है कि Fucking कहते हैं कि हम फ्लैमिश कैप जाएंगे जहां मशलियों का भंषल martyr है इस बास सब लोग जाते हैं कोकि फ्लैमिश किए समुद्र का बहुत खतरना की लगा है जहां समुझरी तुफान कभी भी आता रहता है तब कैप्टन उन्हें कहते हैं कि या तो फ्लेमिश कैप मेरे साथ चलो या फिर खाली हाथ घर लोट जाओ इस पर सब लोग तयार हो जाते हैं कि वो सब फ्लेमिश कैप जाएंगे इसके बाद कैप्टन लिंडा कैप् अबर नहीं सुनी वहां का मौसम बहुत खराब है और सेबल टापू में बढ़ आ गई है लेकिन कैप्टन बिली उसकी बात नहीं मानते इधर हम गलोश्टर शहर में बॉबी की मा और उसकी गल्फेंड को देखते हैं जहां वो टीव में नीउस सुनते हैं कि एटलेंटिक म हम कैप्टन बिली के जहास को देखते हैं जो फिलैमिश कैप पहुच चुका है और उन लोगों को वहां पर बहुत सारी मचलियां मिल गई हैं यहां उन्हें उनकी उमीद स्जादा मचलियां मिल जाती हैं सब बहुत खुश होते हैं लेकि उन्हें इस बात का जरा भी अंद हैं कि हमारे पास काफी बर्फ है अब हम घर जा रहे हैं और तभी कैप्टन बिली को मौसम विभाग से एक फैक्स आता है जिसमें भयानक तूफान की चेतावनी होती है क्याप्टन सबसे उनकी राय मंगते हैं कि हमें यहीं पर रुक कर मौसम ठीक होने का इंतजार करना चा है और उस तूफान में टूरिस्ट बोर्ट पलट जाती है वो लोग बचाव दल से काउंटे करते हैं और अपनी लोकेशन बताते हैं थोड़ी देर में वहां बचाव दल का एक हेलिकॉप्टर आता है जो उन्हें उस बोर्ट से निकालकर हेलिकॉप्टर में बठा लेते है इदर कैप्टन बिली का जहाज एंट्रिया गेर समुदर की लहर को चीरता हुआ आगे बढ़ रहा था और तबी कैप्टन लिन्डा को मौसम विभाग से तूफान की बहुत बहानक चेतावने मिलती है लिन्डा कैप्टन बिली से काउंटे करने की कोशिश करती है लेकिन कै लिन्डा बचाओ दल को कैप्टन बिली की लोकेशन बता देती है ताकि वो लोग उन्हें बचा सके इदर बचाओ दल का हलिकॉप्टर पहले बचाए हुए लोगों को दूसरे बचाओ दल के पास छोड़कर एंड्रिया गेल जहाज को ढोने निकल जाते हैं इदर कैप्ट बिली उस लंगर को कार देते हैं इदर बचाओ दल के हलिकॉप्टर में फ्यूल खत्म होने वाला था और तभी फ्यूल भरने के लिए एक प्लेर महां आ जाता है लेकिन तेज हवा होने की वज़ा से बहुत मिश्किलों के बाद भी वो फ्यूल नहीं भर पाते समुदर में नीचे चला जाता है इधर एंट्रिया गेल जहाज पर कैप्टन बिली भी अब हार मान जाते हैं वो समझ जाते हैं कि अब आगे नहीं बढ़ सकते इसलिए वो वापस पीछे जाने का फैसला करते हैं इस पर माई कहता है कि हम मचलियों का चाह करेंगे तो कैप् मालिक को देखते हैं जो बार में जाकर सबको ये खबर देता है कि एंट्रिया गेल जहाज के लोगों को बचाने वाले बचाओ दल अब उन्हें नहीं बचा सकते ये सुनकर वहाँ बैटे सब लोग बहुत दुखी हो जाते हैं ये लोग जहाज को मोड लेते हैं लेकि इनक आगे का सफर और भी ज्यादा खतरनाक होने वाला है क्योंकि इनके सामने समुद्र की एक बहुत बड़ी लहरा रही है जो इनके जहाज को पूरी तरह पलड देती है और इनके जहाज में पानी बरने लगता है बोबी कैप्टन से पूछता है कि अब हम क्या करें इस पर चाते हैं कि आप उन्हें कोई नहीं बचा सकता बॉबी जब ऊपर आकर देखता है तो समुद्र की ऊंची ऊंची लहरों देख कर समझ जाता है कि अब वह अपने लोगों से कभी नहीं मिल पाएंगे एंट्रयागेल जहाज समुद्र की गोद में समा जाता है और बबी अप प्यार का इजार करता है अब एक बहुत उची लहरा आती है जो बोवी को अपने साथ लेकर चली जाती है अब हमें एक हफ़ते बाद का सीन दिखाया जाता है जहां छे हेलिकाप्टर एक हफ़ते से लगातार उस भैनक तूफान की चपेड माई लोगों को ढून रहे थे लेक लोटन बिली को बहुत मिस करती है और यह सची कहाने पर बनी मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है दोस्तों को आपको यह मूवी एक्स्प्रेनेशन पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना